SSC CGL 2024 का फॉर्म आ गया है। 2 महीने के बाद आपका प्री का एग्ज़ाम होने वाला है और उसके बाद मेंस का एग्ज़ाम होगा। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो लोग फर्स्ट टाइमर हैं, यानी कि पहली बार अपीयर होंगे CGL 2024 के अंदर। कई सारे लोग 3-4 साल से जो पीछे से रिपीटर्स हैं और रेगुलर SSC CGL या फिर CHSL का एग्ज़ाम देते आ रहे हैं, कुछ नंबरों से फाइनल लिस्ट में नहीं आ पाते या कोई अभी तक एक पोस्ट सिक्योर नहीं कर पाए। और कहीं ना कहीं अगर आपको परेशानी English में रहती है तो इस पर्टिकुलर वीडियो के अंदर हम English सेक्शन को कैसे कवर करना है, जो आने वाले समय उसमें किन बातों का आपको ध्यान रखना है, क्या रिसोर्सेज फॉलो करनी है आपको, और उसमें भी सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट जो लोग हिंदी मीडियम से हैं, यानी कि जो हिंदी बैकग्राउंड से है, बहुत ज़्यादा कंप्लेंट रहती है कि सर मैं तो हिंदी मीडियम से हूँ और मेरे लिए English बहुत मुश्किल है, तो उनके लिए खासकर ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो कोई भी चीज़ मिस मत करिएगा। आगे बढ़ने से पहले जो लोग भी अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हो, सब्सक्राइब का बटन जरूर दबा दीजिएगा। नीचे नीचे Instagram और Twitter का लिंक दिया हुआ है, कोई भी डाउट अगर आपको पूछना है और तुरंत रिप्लाई चाहिए तो आप Twitter पे या Instagram पे मैसेज कर दीजिएगा, आपको तुरंत रिप्लाई आ जाएगा। तो पहले हम शुरुआत ये करते हैं कि जो SSC का जो CGL का एग्ज़ाम है उसमें English किस किस लेवल पे आता है। SSC CGL का जो एग्ज़ाम है उसमें 2 टीयर होता है, टीयर 1 और टीयर 2। टीयर 1 जो होता है वो क्वालिफाइंग नेचर का होता है, यानी इसके नंबर आपके ऐड नहीं होंगे। पहले अगर हम बात करें 2022 से पहले तो ये नंबर जुड़ा करता था आपका, लेकिन अभी केवल आपको क्वालिफाई करना है। और टीयर 1 के अंदर 25 सवाल आते हैं English के, हर एक सवाल 2 नंबर का रहता है, 50 मार्क्स का क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। वहीं अगर हम मेंस की बात करें, टीयर 2 की बात करें तो टीयर 2 के अंदर 45 सवाल आते हैं और वहां पर ये 3 नंबर का एक सवाल हो जाता है। तो टोटल 135 नंबर का आप देखोगे कि मेंस के अंदर ये अपना वेटेज रखता है। जब से SSC CGL में केवल टीयर 2 के बेसिस पे मेरिट बनाई जा रही है, यानी टीयर 1 के मार्क्स नहीं जोड़े जा रहे, तब से यार जो ये गैप रहता है मार्क्स के बीच में बहुत कम रहता है। एक एक नंबर पर पोस्ट बदल जाती है, लोकेशन बदल जाती है। इसलिए आप English में भी आपको एक अच्छा स्कोर करना बहुत ज़रूरी है। पिछले सालों में बच्चों ने बहुत ज़्यादा अपना काम करा है English के ऊपर और एक्यूरेसी जैसे मैथमेटिक्स में आपको देखने को मिलती है, तो वैसा कहीं कुछ स्कोर कैंडिडेट वो English के अंदर भी करते हैं, because जो मार्क्स कटते हैं ज़्यादातर कैंडिडेट के वो जीएस वाला पार्ट रहता है और थोड़ी बहुत सिली मिस्टेक वो रीजनिंग के अंदर कर देते हैं। तो इसीलिए आपको English की जो तैयारी करनी है उसमें आपको सिर्फ पढ़ाई नहीं, आपको ये भी ध्यान रखना है कि जो भी आप क्वेश्चंस करेंगे प्री में या मेंस में, उनमें एक्यूरेसी आपकी बहुत अच्छी होनी चाहिए। अब हम बात करते हैं कि जो आने वाले समय है उसमें क्या कुछ स्ट्रेटेजी रहेगी आपकी। जो SSC का जो English होता है वो 3 लेवल पे आपका बटा रहता है, उसको हम 3 सेक्शन में डिवाइड करते हैं। एक होता है आपका ग्रामर पोर्शन, सेकंड होता है आपका वोकेबुलरी और तीसरा होता है आपका रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन। इन तीनों सेक्शन को कवर करने के लिए आप चाहे तो इनको जब भी पढ़ाई करें तो आप इन तीनों को इस 3 मोड में पढ़ाई करें। अगर हम सबसे पहले बात करें English ग्रामर को लेकर के, तो English ग्रामर के लिए भी आपको दो चीज़ें फॉलो करनी है। सबसे पहला चीज़ है वो आपका जो English के रूल है, ग्रामर के जो रूल है वो, और दूसरा उन रूल पर प्रैक्टिस है। यानी कि अगर आप पढ़ रहे हैं सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट, अगर आप पढ़ रहे हैं एडवर्ब एडजेक्टिव, अगर आप पढ़ रहे हैं एक्टिव वॉइस पैसिव वॉइस, तो उन पर आपको प्रैक्टिस भी करना ज़रूरी है कि SSC में वैसे उस टॉपिक से सवाल कैसे आते हैं। तो इनके लिए अगर हम रिसोर्स की बात करें, पहले ग्रामर के रूल की बात कर लें, तो अगर आप हिंदी मीडियम से बिलोंग करते हैं तो हिंदी मीडियम के लिए एक बहुत अच्छी बुक आती है a mirror of common error करके, अशोक कुमार सिंह राइटर है, उसकी बुक आती है ये, और ये बुक बहुत अच्छी बुक है, खासकर जो लोग हिंदी मीडियम से बिलोंग करते हैं। इसके अलावा आप नीतू सिंह की भी जो बुक आती है केडी कैंपस वाली, वो भी बुक ग्रामर के रूल के लिए हिंदी और English दोनों में आती है, आप फॉलो कर सकते हैं। एसपी बख्शी की बुक जो लोग English मीडियम से बिलोंग करते हैं, आप ये बुक ग्रामर के लिए फॉलो कर लीजिए। ये जो रूल इसमें मेंशन करे गए हैं वो पर्टिकुलरली खासकर स्पेशली SSC CGL या SSC के जो दूसरे एग्जाम्स हैं उनको ही टारगेट करके बनाए गए हैं। ग्रामर के सारे रूल्स आपको इन्हीं के अंदर आपको मिल जाएंगे। अब हम बात करते हैं कि अगर आप इन ग्रामर के रूल को पढ़ लेते हैं तो प्रैक्टिस कहाँ से करेंगे। तो प्रैक्टिस के लिए देखिए, आपको कोई नया सवाल नहीं, SSC के अंदर सबसे खास बात यही है कि जो पिछले साल में आए हुए सवाल होते हैं उनको हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कहते हैं, वही रिपीट होते रहते हैं। सीपीओ का एग्जाम का सवाल CGL में, CHSL का MTS के अंदर यही आपको देखने को मिलता है। तो उसके लिए प्रीवियस ईयर के चैप्टर वाइज बुक आती है। आप कोई भी पब्लिकेशन का लेंगे उसमें एक चीज़ ध्यान रखना होता है कि एरर कम रहे। जनरली किरण पब्लिकेशन की अगर हम बात कर लें तो वो बुक काफ़ी टाइम से चलते आ रही है, आप वो फॉलो कर सकते हैं। चैप्टर वाइज ग्रामर की हर topic wise previous year questions उसमें दिए हुए हैं। और एक चीज़ जरूर ध्यान रखिए कि कोई पुरानी किताब आप बहुत पुराना जैसे कि 17-18 के टाइम का मत लगाइएगा। TCS एक वेंडर है जिसने एग्जाम कंडक्ट कराना चालू किया SSC का, और वो आई है SSC के अंदर 2018 में। तो 2018 के बाद इधर जो क्वेश्चन आया 18-19 से लेके अभी तक का जितने भी एग्जाम हुए हैं SSC के, एटलीस्ट उन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस आप जरूर कर लीजिएगा। अगर आप इन बुक्स में से आपको लगता है कि आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस खरीदना और फिर ये ग्रामर का रूल इनमें से कोई नहीं अफोर्ड कर सकते, या आपको लगता है कि यार ये, तो उस केस में आप PDF इनकी मिल जाती है जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आए हुए हैं, आप उससे कर सकते हो। लेकिन बुक जब आपके पास रहता है, अगर प्री क्लियर हो जाता है तो दोबारा रिवीजन के लिए या फिर फर्दर आगे आपको काम आता है, उसमें आप नोट्स बनाते हो और उसको फील करने में, पढ़ने में भी आपका आसान रहता है। तो अगर आप सीरियस एस्पिरेंट हो, आप सीरियस होकर SSC का एग्जाम दे रहे हो, तो आपके पास ये किताब होनी बहुत ज़रूरी है। अब हम बात करते हैं दूसरे सेक्शन को लेकर के, तो वो है आपका वोकैबुलरी। वोकैब जो SSC के अंदर आती है उसमें फिर से मैं बोल रहा हूँ कि ध्यान रखने की ज़रूरत है कि कोई नई चीज़ है या फिर आप कोई बहुत हाई स्टैंडर्ड की वोकैब ना करिएगा कि आप बैंकिंग या फिर SBI इनकी करने लग गए। आपको सिर्फ जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आए हैं वोकैबुलरी के अंदर, वोकैब के अंदर synonyms, antonyms, idiom and phrases and one word substitution ये पूछे जाते हैं। जो भी पिछले साल के आए हुए हैं आप उनको एक बार को याद कर जाइए, सिर्फ रटा ही लगता है उसमें। हाँ, ये नहीं है कि आप रट के याद कर लिए, समझ भी लीजिएगा कि वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन जो हम यूज़ करते हैं उसका क्या मतलब है, और आपको मान के चलिए कि 90 से 95% सवाल आपको रिपीट ही देखने को मिलता है। रिसोर्स की बात कर ले, जो वोकेबलरी है वही है कि अगर पीछे सवाल के सवाल आ रहे हैं आपके, तो जो भी पब्लिकेशन छापती है वो पीछे साल के जो एग्जाम होते हैं उनके PDF देख करके उसी के हिसाब से बुक डिज़ाइन करती है। किरण पब्लिकेशन की देख सकते हो आप, ब्लैक बुक आती है जो क्यू मैथ्स वालों की, या फिर आप कोई राकेश यादव का भी देख सकते हैं, या कोई अदर पब्लिकेशन जिसमें कि काम हो आप फॉलो करिएगा। कोई एक ही रिसोर्स फॉलो करिएगा और उसको आप मल्टीपल टाइम्स रिवीजन करने की कोशिश करिएगा। और फिर मैं बोल रहा हूँ कि 2018 के बाद जो वोकेबलरी आई हुई है आप ज़रूर कवर कर लीजिएगा। अब हम बात करते हैं तीसरे सेक्शन पर, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन। रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन के अंदर आपका पैसेज आता है, फिल इन the blanks आते हैं जिसको हम क्लोज टेस्ट भी कहते हैं। उसके अलावा आपका सेंटेंस अरेंजमेंट PQRS के नाम से जनरली SSC के अंदर जाना जाता है। इन तीनों का एक ही सोल्यूशन है, आपकी रीडिंग हैबिट। सबसे ज़्यादा जो हिंदी मीडियम के कैंडिडेट जो होते हैं, जो सबसे ज़्यादा डिफिकल्टी फेस करते हैं वो यहीं पर फेस करते हैं। क्योंकि देखो, मैं भी खुद हिंदी मीडियम से बिलोंग करता हूँ, मैंने भी पढ़ाई 12वीं तक की हिंदी मीडियम से करी है। मैं भी इस चीज़ को अवॉइड करता था यार रीडिंग वाला पार्ट का, लेकिन जो सबसे ज़्यादा इम्प्रूव करा या जो भी चीज़ें अंडरस्टैंडिंग बिल्ड करी वो इसी पार्ट ने करा, और वो होता है आपका कि रीडिंग की हैबिट। आप में से जितने लोग भी सुन रहे हैं, चाहे आप English मीडियम से हैं चाहे हिंदी मीडियम से हैं, आप डेली आधे घंटे या 45 मिनट जितनी, अगर आपको लग रहा है कि नहीं स्टार्टिंग में इतना नहीं पढ़ सकते, 10 मिनट 15 मिनट ही पढ़ पा रहे हो, लेकिन आपको थोड़ा टाइम ये बढ़ाना पड़ेगा स्क्रीन रीडिंग का। आप मोबाइल पे बहुत सारी PDF आती है न्यूज़पेपर की, खासकर जो स्टैंडर्ड न्यूज़पेपर है जैसे कि द हिंदू का, इकोनॉमिक्स टाइम का, ये telegram वगैरह पे PDF मिलते रहते हैं। आपको सिर्फ अभी एग्जाम्स के लिए टारगेट करना है, और ये नहीं कि पूरा सुबह से शाम तक आप अखबार के सारे आर्टिकल, सिर्फ आर्टिकल जो उसमें छपते हैं आपके, ये जो एडिटोरियल छपता है आपका, वो पढ़ जाइए। आपको समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है कुछ मतलब नहीं करता, आप बोल बोल के पढ़ जाइए। आप जब एक महीना, 1.5 महीना, 2 महीना पढ़ के देखेंगे, बहुत चीज़ें आपको इंप्रूवमेंट दिखेगी। आपको बहुत सारे सवाल ग्रामर के, बहुत सारी चीज़ें आपकी सेंस से आ जाती है। जिनका English मीडियम बैकग्राउंड होता है, आप देखोगे कि उनकी एक्यूरेसी या उनके सवाल बहुत ज़्यादा सही रहते हैं English के अंदर। उनका बस रीजन वही रहता है कि उनकी sense power, thinking ability reading की वजह से, क्योंकि उनका English बैकग्राउंड रहता है, बुक्स वगैरह रीडिंग करते रहते हैं, तो एक सेंस चीज़ें काम करती है वहाँ पर, वो उनका अच्छा डेवलप हो जाता है, इसलिए उनके स्कोर अच्छे रहते हैं। अगर वही हिंदी का पैसेज रहता है, अगर आप हिंदी मीडियम से बिलोंग करते हैं, डेफिनेटली आप इसमें लीड कर जाते हैं जो लोग हिंदी मीडियम से बिलोंग करते हैं। रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन की जो ये पार्ट है आपका, तो उसके लिए आपको रीडिंग की हैबिट आज से डाल लीजिए। रीडिंग करने के बाद फिर से जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आपके आते हैं, अगर आप किरण पब्लिकेशन का लेंगे तो उसमें आपको सब मिल जाएगा, आपको ग्रामर भी मिल जाएगा, वोकैब भी मिल जाएगा आपका, और क्लोज टेस्ट और पैसेज वाला पार्ट यानी कि रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन भी चैप्टर वाइज आपको मिल जाएगा। तो वहां से आप इसका प्रैक्टिस कर लीजिएगा। एक चीज़ जरूर ध्यान रखिएगा आपका कि आपको नए रिसोर्स फॉलो नहीं करने हैं। आप 75 वीडियो देख लेते हो, कहीं से कोई PDF मिल गई, कहीं से कोई रिसोर्स, सब मत फॉलो करिए। एक चीज़ पकड़ के चलिए, SSC में कुछ भी नया नहीं आता। जब आप एग्जाम्स दे के निकलेंगे, देखेंगे तो सवाल सारे वही रिपीटर्स रहते हैं। आपको बस समय के अंदर करना होता है और एक्यूरेसी पर ध्यान रखना है। एक्यूरेसी तभी आएगा जब आप एक ही चीज़ को कई बार रिवीजन करके रखोगे। इसके अलावा एक मॉक टेस्ट का रहता है कि सर मॉक टेस्ट हम कौन कौन से दें, कब देना सही है, उसके लिए हम एक मॉक टेस्ट की वीडियो बनाएंगे। उसमें हम बात करेंगे कि मॉक टेस्ट, क्योंकि कैंडिडेट सबसे ज़्यादा स्टार्टिंग में ही मॉक को लेकर परेशान रहते हैं। पहले आपको अपनी सिलेबस कवर करने पर ध्यान देना है, आपको अपने नॉलेज बिल्ड पर ध्यान देना है एंड then उसके बाद आपको मॉक टेस्ट से गुजरना है। क्योंकि अगर स्टार्टिंग में आप इसमें घुस जाओगे और आपके स्कोर कम आने लगेंगे तो आप डीमोटिवेट हो जाओगे। एग्जाम आने वाले एग्जाम के लिए अच्छी चीज़ नहीं है। बाकी किसी तरह की डाउट के लिए आप telegram पे या Twitter पे मुझे मैसेज कर दीजिएगा, आपको तुरंत रिप्लाई मिल जाएगा।